नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज से हम SCIENCE की एक नई सीरीज़ को स्टार्ट करने जा रहे हैं। इस सीरीज़ के माध्यम से हम डेली बेसिस पर फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी के मिक्स प्रश्नों को कवर करेंगे तथा ये सभी जो प्रश्न होंगे आपके आगामी रेलवे की जो परीक्षा होने वाली है 2024 की, उसके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। हम उन संपूर्ण टॉपिक को कवर कर, करते हुए चलेंगे जहाँ से प्रश्न प्रत्येक बार पूछे ही जाते हैं। तो इस तरह से जो भी प्रश्न मैं आपके सामने प्रस्तुत करूँगा, वे प्रश्न किस टॉपिक से रिलेटेड हैं, उस टॉपिक का पूरे डिटेल में विश्लेषण भी मैं करते हुए चलूँगा, जिस तरह से आपका वह टॉपिक भी तैयार हो जाएगा जहाँ से प्रश्न चांसेस हैं कि आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो यह इस सीरीज़ का हमारा पार्ट वन है। मैं आपसे वादा करता हूं कि अगर आप पाँच से छः वीडियो को इसके देख लेते हैं SCIENCE की, तो आपकी कंप्लीट जो है SCIENCE तैयार हो जाएगी। तो यह इस सीरीज़ का पार्ट वन है। पार्ट वन आपको कैसा लगा, अपनी प्रतिक्रिया, अपना सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य दीजिएगा। तो आइए वीडियो को फटाक से स्टार्ट करते हैं। तो सभी प्रश्न आपके वन लाइनर्स होंगे, लेकिन डिटेल आपको पूरे अच्छी तरह से बताई जाएगी। तो यहाँ पे पहला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, और प्रकाश की तरंग दैर्ध्य, जिसको हम वेवलेंथ बोलते हैं, इसकी मापन की इकाई पूछी गई है। तो एंगस्ट्रॉम होता है, इंग नहीं, यहाँ पे एंग होगा, एंगस्ट्रॉम। एंगस्ट्रॉम जो होता है यह प्रकाश की तरंग दैर्ध्य यानी कि वेवलेंथ की मापन की इकाई होती है। तो इसके बारे में आप याद कर लीजिएगा। इसके बारे में हम और आगे हम बात करेंगे, जितने भी मापन की इकाइयाँ हैं उनको हम आगे देखने वाले हैं। फिलहाल के लिए यहाँ पे प्रश्नों को कवर कर लेते हैं, बाकी जो भी टॉपिक के प्रश्न यहाँ पे पूछे गए हैं उनको हम आगे की स्लाइड में पूरे डिटेल में कवर करने वाले हैं। और विद्युत विभवांतर को मापने की इकाई कौन होती है? विद्युत विभवांतर को मापने की इकाई यहाँ पे पूछा गया है, तो वोल्ट हो जाएगी। आप इसे याद रखिएगा, वोल्ट जो है विद्युत विभवांतर को मापने की इकाई होती है। तो इसके बारे में आप याद कर लीजिएगा। तो आइए जितने भी इम्पोर्टेंट हमारे मात्रक हैं इनको देख लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ आपको ये याद रखनी है कि हमारे टोटल सात मूल राशियां हैं और मूल राशियों को आपको याद रखना है। टोटल कितनी है, तो सात हमारी मूल राशियां हैं। तो इनके बारे में आइए देख लेते हैं। तो लंबाई का मात्रक आपका हो जाएगा मीटर हो जाएगा, द्रव्यमान का मात्रक किलोग्राम हो जाएगा, समय का मात्रक सेकेंड हो जाएगा, विद्युत धारा का मात्रक आपका एम्पियर हो जाएगा, ऊष्मागतिक ताप का मात्रक आपका केल्विन होता है, इसके बाद पदार्थ की मात्रा का मात्रक आपका मोल होता है, यानी कि पदार्थ की जो मात्रा होती है उसको हम मोल में मापते हैं। इसके बाद ज्योति तीव्रता का मात्रक आपका कैंडेला हो जाएगा। तो ये हमारी सात मूल राशियां हैं, इनके मात्रक क्या क्या होते हैं इनको आप एक बार ज़रूर से याद कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे कुछ इम्पॉर्टेंट मैंने मापन की इकाइयों को भी सम्मिलित किया हुआ है कि कौन-कौन सी भौतिक राशियाँ हैं और उनकी मापन की इकाइयाँ कौन-कौन सी हैं। यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे आए पूछे जाएंगे, तो आइए इनको भी एक बार में देख लेते हैं। तो दाब का मात्रक पास्कल होता है। ध्वनि की प्रबलता को हम डेसिबल में मापते हैं। प्रकाश की तरंग दैर्ध्य को हम एंगस्ट्रॉम में मापते हैं, एंगस्ट्रॉम होगा यहाँ पे, एंगस्ट्रॉम। और नौसंचालन की दूरी को हम नॉटिकल मील में मापते हैं। उष्मा की मापन इकाई कैलोरी होती है। विद्युत विभवांतर को हम वोल्ट में मापते हैं। ताप का मात्रक सेल्सियस होता है। आवृत्ति को हम हर्ट्स में मापते हैं। जल के बहाव को हम क्यूसेक में मापते हैं। ओजोन परत की मोटाई को हम डॉब्सन में मापते हैं। तो आप याद कर लीजिएगा, जो हमारी ओजोन परत है उसकी जो मोटाई होती है उसको हम डॉब्सन इकाई में मापते हैं। तो ये फैक्ट आप याद कर लीजिएगा। और ज्योति फ्लक्स का मात्रक आपका ल्यूमेन होता है, इंपॉर्टेंट है। ज्योति फ्लक्स का मात्रक क्या होता है? तो ल्यूमेन होता है। चुंबकीय प्रेरण को हम टेस्ला के सहायता से मापते हैं। किसकी सहायता से? टेस्ला की सहायता से। समतल कोण को जो है स्टेरेडियन की सहायता से मापा जाता है। वहीं घन कोण को जो है सॉरी समतल कोण को कोण को जो है रेडियन की सहायता से मापा जाता है और घन कोण को स्टेरेडियन की सहायता से मापा जाता है। तो दोनों में आपको कंफ्यूजन नहीं रखना है। और समतल कोण को रेडियन की सहायता से और घन कोण को स्टेरेडियन की सहायता से मापा जाता है। यानी कि स्टेरेडियन जो है घन कोण की कोण की मापन इकाई है और रेडियन किसकी मापन इकाई है? तो समतल कोण की मापन इकाई हो जाएगी आपकी रेडियन। तो इनके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद अगला प्रश्न आइए देख लेते हैं। ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करने वाला उपकरण कौन सा होता है? महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो माइक्रोफोन, आप याद कर लीजिएगा, माइक्रोफोन का कार्य क्या होता है? यह ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में रूपांतरित करता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। जल की बूंद का गोलाकार होने का कारण क्या होता है? तो आप याद कर लीजिएगा, सरफेस टेंशन यानी कि पृष्ठ तनाव के कारण ही जल की जो बूंदें होती हैं वे गोलाकार होती हैं। ये महत्वपूर्ण है। वह न्यूनतम वेग जिससे किसी वस्तु को पृथ्वी की सतह से ऊपर की ओर फेंकने पर वस्तु पृथ्वी के गुरुत्व क्षेत्र से बाहर निकल जाती है, क्या कहलाता है? तो आप याद कर लीजिएगा, इसको हम पलायन वेग कहते हैं। अगर किसी भी वस्तु को 11.2 किलोमीटर प्रति सेकेंड की रफ्तार से ऊपर की ओर हम फेंकते हैं तो वह जो वस्तु होगी वह पृथ्वी के गुरुत्व क्षेत्र को छोड़कर ऊपर यानी कि बाहर चली जाएगी, पृथ्वी के गुरुत्व क्षेत्र से बाहर चली जाएगी। इसी को हम पलायन वेग कहते हैं कहते हैं। तथा पृथ्वी का जो पलायन वेग है यह 11.2 किलोमीटर प्रति सेकेंड होता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। तो आगे बढ़ते हैं हम। तो इसको भी हमने देख लिया है मूल राशियों को, इसके अलावा भौतिक राशियों के को भी हमने देख लिया है। आइए इसके बारे में बात कर लेते हैं। उपकरण और वेग ऊर्जा का रूपांतरण किस रूप में करते हैं, यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, क्योंकि प्रीवियस ईयर की परीक्षाओं में जितनी परीक्षाएँ वनडे एग्जाम्स होते हैं एसएससी के, इसके अलावा रेलवे की परीक्षाएँ होती हैं, उनमें इस टॉपिक से प्रश्न पूछा जाता है। इसी कारण से मैंने इसको सम्मिलित किया हुआ है। तो जो सोलर सेल होता है, सोलर सेल का कार्य क्या होता है? सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना, ये फैक्ट आपको याद रखना है। डायनेमो का कार्य क्या क्या कार्य होता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना। सोलर सेल सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है, डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है। इसके बाद लाउड स्पीकर का कार्य क्या होता है? विद्युत ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलना। ट्यूबलाइट का कार्य क्या होता है? विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में परिवर्तित करना या बदलना। इसके बाद विद्युत बल्ब का कार्य क्या होता है? तो विद्युत प्रकाश, विद्युत ऊर्जा का प्रकाश एवं ऊष्मा में बदलना। तो आप याद कर लीजिएगा, विद्युत ऊर्जा का प्रकाश एवं ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तन कौन करता है? तो विद्युत बल्ब करता है। और विद्युत सेल का कार्य क्या होता है? तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना। जो हमारी विद्युत सेल होती है यह रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है। इसके बाद जो सितार होता है, सितार जो बजाने वाला होता है, इसका यह जो है यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में बदलता है। आप याद कर लीजिएगा, जो सितार होता है ये एक वाद्य यंत्र होता है, बजाने वाला, गाना बजाने वाला यंत्र होता है सितार। तो सितार जो है यांत्रिक ऊर्जा को ध्वनि ऊर्जा में परिवर्तित करता है। माइक्रोफोन का कार्य क्या होता है? ध्वनि ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलना। विद्युत हीटर का कार्य क्या होता है? तो विद्युत ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में बदलना। आपको ने देखा होगा कि जो जिसमें हम खाना बनाते हैं, जो विद्युत हीटर होता है, यह विद्युत ऊर्जा को ऊष्मीय ऊर्जा में यानी कि ऊष्मा में बदलता है। मोमबत्ती का कार्य क्या होता है? तो रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश व ऊष्मा ऊर्जा में परिवर्तित करना जो है मोमबत्ती का कार्य होता है। पवन चक्की का क्या कार्य होता है? गतिज ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलना। विद्युत मोटर का कार्य क्या होता है? तो विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित करना जो है विद्युत मोटर का कार्य होता है। तो इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। ये टॉपिक आपकी एनटीपीसी के परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है।
अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, एसी विद्युत एसी तरंगे जिनके संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है उन्हें हम क्या कहते हैं? तो एक चीज़ आप नोट डाउन कर लीजिएगा कि जो विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं इनके संचरण के लिए, इनके आगमन के लिए जो है किसी भी प्रकार के माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है कि जो विद्युत चुंबकीय तरंगे होती हैं इनके माध्यम के लिए, इनके संचरण के लिए जो है किसी भी प्रकार के माध्यम की आवश्यकता नहीं पड़ती। तो ऑप्शन आपका सही हो जाएगा विद्युत चुंबकीय तरंगों का। तो इसके बारे में आप याद कर लीजिएगा। आइए यहाँ पे विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में कुछ बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं और रेडियो वेव हो गई, radio wave, microwave, infrared wave, ultraviolet, इसके अलावा एक्सरे, गामा रे, ये सभी आपके विद्युत चुंबकीय तरंगों के प्रकार हैं। तो इनके बारे में आप याद कर लीजिएगा। कई बार प्रकार भी पूछ लिया जाता है तरंगों का, तो ये सभी विद्युत चुंबकीय तरंगों के प्रकार हैं तथा इनके संचरण के लिए माध्यम की आवश्यकता नहीं होती है। तथा ये जो अवरक्त किरणें होती हैं इनके बारे में आइए देख लेते हैं। उष्मा को उत्पन्न करती हैं अवरक्त किरणें। इनका जो उपयोग है रात में देखने वाले लक्ष्य को खोजने, टीवी रिमोट इत्यादि में जो है अवरक्त किरणों का उपयोग किया जाता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। जो टीवी का रिमोट होता है ना, इसमें आपकी इंफ्रारेड रेज यानी कि अवरक्त किरणें जो है इस्तेमाल में लाई जाती हैं। इसके बाद एक्सरे का उपयोग कहाँ कहाँ होता है, तो एक्सरे का प्रयोग जो है भौतिक चिकित्सा विज्ञान में किया जाता है। क्रिस्टल की संरचना को ज्ञात करने में जो ये एक्स किरणें उपयोगी होती हैं। जो क्रिस्टल की संरचना होती है उसको ज्ञात करने में एक्सरे यानी कि एक्स किरणें सहायता करती हैं। इसके बाद सीटी स्कैन में भी जो है एक्स किरणों का उपयोग होता है। तो ये सारे उपयोग होते हैं आपके एक्स किरणों के, तो इनके बारे में आप याद कर लीजिएगा। तो यहाँ पे हमने पूरे डिटेल में विद्युत चुंबकीय तरंगों के बारे में बात कर ली है। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, वह तापक्रम जहाँ सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का जो पाठ्यांक होता है समान होता है, एक ही होता है। तो इस पाठ्यक्रम को हम बोलते हैं, इस तापक्रम को हम बोलते हैं माइनस चालीस डिग्री। आप याद कर लीजिएगा, जो माइनस चालीस डिग्री का तापमान होता है यहाँ पर जो है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट का जो पाठ्यांक होता है दोनों समान होता है। तो इनके बारे में आप याद कर लीजिएगा, माइनस चालीस डिग्री। समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या क्या होती है? तो आप याद कर लीजिएगा, समतल दर्पण की जो वक्रता त्रिज्या होती है वह अनंत तक होती है, यानी कि राइट आंसर क्या हो जाएगा, अनंत तक। इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी, टॉर्च, सर्च लाइट तथा वाहनों के हेडलाइट में किसका उपयोग होता है? तो आप याद कर लीजिएगा, अवतल दर्पण का, कॉनकेव मिरर का।
कौन केव मिरर जो होता है, इसका जो उपयोग होता है इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी में होता है, तो टॉर्च में होता है, सर्च लाइट में होता है और आपके वाहनों की जो हेडलाइट होती है, गाड़ियों में जो आगे की हेडलाइट होती है, उसमें भी आपका अवतल दर्पण ही प्रयोग में लाया जाता है। इसके अलावा जो दाढ़ी बनाने वाला शीशा होता है उसमें भी जो है अवतल दर्पण का ही प्रयोग किया जाता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। परम शून्य ताप किसे कहा जाता है? तो आप याद कर लीजिएगा, परम शून्य जो ताप होता है माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच डिग्री सेल्सियस को कहा जाता है। तो ये फैक्ट आप याद कर लीजिएगा, माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव एक पाँच डिग्री सेल्सियस के ताप को जो है परम शून्य ताप कहा जाता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। इसके बाद हमने यहाँ पे अवतल दर्पण के बारे में बात की थी, तो आइए कुछ इसके अन्य डिटेल, डिटेल को भी जान लेते हैं। तो इसका जो उपयोग है अवतल दर्पण का, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं इलेक्ट्रॉन सूक्ष्मदर्शी में दंत चिकित्सकों द्वारा दंत का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए, तो ये फैक्ट आप याद कर लीजिएगा, जो डेंटिस्ट होते हैं उनके द्वारा भी दांत का बड़ा प्रतिबिंब देखने के लिए अवतल दर्पण का ही प्रयोग किया जाता है। इसके अलावा मैंने आपको अभी बताया दाढ़ी बनाने वाले शीशे में भी आपका जो है अवतल दर्पण का प्रयोग होता है। इसके अलावा सर्च लाइट, टॉर्च में, वाहनों की हेडलाइट में, सौर भट्टियों में सूर्य के प्रकाश को केंद्रित करने के लिए तथा सोलर कुकर में जो है अवतल दर्पण का ही प्रयोग होता है। तो इस स्लाइड का भी आप स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या क्या कहलाती है? तो किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की जो संख्या होती है उसको हम परमाणु संख्या कहते हैं। तो ये फैक्ट आप याद कर लीजिएगा। राइट आंसर क्या हो जाएगा? परमाणु संख्या। वह पदार्थ जो जल में घुलने पर हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं क्या कहलाते हैं? तो आप याद कर लीजिएगा, वे पदार्थ जो जल में घुलने पर हाइड्रोक्साइड आयन देते हैं उनको हम क्षारक कहते हैं। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। कृत्रिम वर्षा कराने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं? तो आर्टिफिशियल जो रेन कराई जाती है, जो कृत्रिम वर्षा कराई जाती है, उसको कराने के लिए जो है सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग किया जाता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, सिल्वर आयोडाइड का। मतदान के समय उंगली पर जो निशान लगाया जाता है तो उस निशान को लगाने के लिए उसमें जो स्याही प्रयुक्त होती है किसकी बनी होती है? तो निशान किस लगाने के लिए जो स्याही का प्रयोग किया जाता है वो सिल्वर नाइट्रेट की बनी होती है। आप याद कर लीजिएगा, यह जो स्याही होती है सिल्वर नाइट्रेट की बनी होती है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। हंसाने वाली गैस, जिसको हम लॉफिंग गैस भी कहते हैं, इसका अन्य नाम क्या है? तो लॉफिंग गैस यानी कि हंसाने वाली गैस को हम नाइट्रस ऑक्साइड भी कहते हैं। तो ये फैक्ट आप याद कर लीजिएगा, नाइट्रस ऑक्साइड, ये फैक्ट आपको याद रखना है। इसके बाद सोलहवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ किसे कहा जाता है? जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ किसे कहा जाता है? तो संधिपाद, जिसको हम बोलते हैं आर्थ्रोपोडा, यह जो है जंतु जगत का सबसे बड़ा संघ होता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, जंतु जगत का जो सबसे बड़ा संघ होता है उसको हम आर्थ्रोपोडा बोलते हैं, संधिपाद बोलते हैं। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। इसके बाद सत्रहवां प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, सूक्ष्म जीवाणु से प्राप्त वे तत्व जिनका उपयोग सूक्ष्म जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए किया जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? तो इसको हम बोलते हैं प्रतिजैविक। तो प्रतिजैविक का उपयोग किसके लिए होता है? तो सूक्ष्म जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए जो है प्रतिजैविकों का उपयोग किया जाता है। मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे बड़ी कोशिका को किसकी होती है? तो अंडाणु की। आप याद कर लीजिएगा, मानव शरीर में पाई जाने वाली जो सबसे बड़ी कोशिका होती है वह अंडाणु की होती है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? अंडाणु की। टमाटर के लिए, टमाटर के लिए जो लाल रंग होता है उसके लिए जिम्मेदार वर्णक कौन सा होता है? यानी कि किस पिगमेंट के कारण, किस वर्णक के कारण जो है टमाटर का जो रंग होता है वो लाल होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? लाइकोपीन। लाइकोपीन नामक वर्णक के कारण जो टमाटर होता है उसका जो रंग होता है वह लाल होता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। मानव शरीर का वह आंतरिक भाग जिसमें पाचन क्रिया नहीं होती है लेकिन इसका कार्य कुछ खनिज, कुछ जल खनिज व औषधि का शोषण अवशोषण करना होता है। तो आप याद कर लीजिएगा, जो हमारी बड़ी आंत होती है यह कुछ जल खनिज और औषधियों का अवशोषण करती है। तो ये फैक्ट आप याद कर लीजिएगा, लेकिन जो है इसमें पाचन की क्रिया नहीं होती। तो ये फैक्ट आप क्या याद कर लीजिएगा। पाचन की जो अधिकांश क्रिया होती है वह कहाँ पर संपन्न होती है? तो हमारी छोटी आंत में। एक चीज़ आप याद कर लीजिएगा, हमारी पाचन की जो मैक्सिमम क्रिया होती है वो छोटी आंत में जो है संपन्न होती है। तो ये फैक्ट आप याद कर लीजिएगा। लेकिन बड़ी आंत में जो है कोई भी पाचन की क्रिया नहीं होती है, बल्कि यहाँ पे कुछ खनिज जल, जो कुछ जल खनिज होते हैं और कुछ जो औषधियाँ होती हैं, केवल सिर्फ उन्हीं का जो अवशोषण होता है वह बड़ी आंत में होता है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। इसके बाद आइए यहाँ पे देख लेते हैं कि, कि सेब का रंग लाल जो है किस वर्णक के कारण होता है, टमाटर का लाल किसके कारण होता है। तो यहाँ से प्रश्न आपके एग्जाम पूछे जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सेब का जो लाल रंग होता है ये एंथोसाइनिन नामक एंथोसाइनिन नामक जो है वर्णक के कारण होता है। यहाँ पे सायनिन होता है, एंथोसायनिन इस प्रकार से सही लिखा जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे यह जो है मिस हो गया है। तो एंथोसाइनिन नामक वर्णक के कारण जो है सेब का रंग लाल होता है। टमाटर का लाल रंग लाइकोपिन नामक वर्णक के कारण होता है। और पपीते का पीला रंग आपका कैरिकाजेंथिन के कारण होता है। गाजर का जो रंग होता है ये कैरोटीन नामक वर्णक के कारण होता है। इसके अलावा हल्दी का जो रंग होता है पीला, यह जैंथोफिल नामक वर्णक के कारण होता है। तो इनको भी आप याद कर लीजिएगा। अभी हमने बात की थी कि मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका क्या होती है, तो इसी टॉपिक से जुड़े अन्य फैक्ट को भी यहाँ पे मैंने सम्मिलित किया हुआ है, तो इसको आप देख पा रहे हैं। मानव शरीर में पाई जाने वाली जो सबसे छोटी कोशिका होती है यहाँ पे सेरिबेलम की ग्रेन्यूल सेल की होती है, ये फैक्ट आप याद कर लीजिएगा। वही मानव शरीर में पाई जाने वाली जो सबसे बड़ी कोशिका होती है ये अंडाणु की कोशिका होती है, तो आप याद कर लीजिएगा। मानव शरीर में पाई जाने वाली सबसे छोटी कोशिका को भी आपको याद रखना है और सबसे बड़ी कोशिका किसकी होती है मानव शरीर में, इसको भी आपको याद रखना है। दोनों को मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। वहीं अगर हम पूरे संसार की बात करें, पूरे मान, पूरे संसार की बात करें तो संसार की सबसे छोटी कोशिका होती है माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम की नामक यह एक परजीवी जीवाणु होता है। इसकी जो कोशिका होती है यह संसार की सबसे छोटी कोशिका मानी जाती है। इसका नाम होता है माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम। यह एक परजीवी जीवाणु की कोशिका होती है। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है। और आ, संसार की सबसे बड़ी कोशिका जो है शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है, तो दोनों आपको याद रखना है। संसार की जो सबसे छोटी कोशिका होती है शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है। वहीं संसार की जो सबसे बड़ी कोशिका, संसार की जो सबसे बड़ी कोशिका होती है वो शुतुरमुर्ग के अंडे की होती है। वह संसार की जो सबसे छोटी कोशिका होती है माइकोप्लाज्मा गैलिसेप्टिकम नामक परजीवी जीवाणु की होती है। तो दोनों ही फैक्ट आपको याद रखने हैं, इंपॉर्टेंट है, तो इसका भी आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं हम। मानव शरीर की एकमात्र धमनी जिसमें अशुद्ध रक्त बहता है, तो अशुद्ध रक्त किसमें बहता है? फुफ्फुस धमनी में। तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, फुफ्फुस धमनी में। आरबीसी का कब्रगाह किसे कहा जाता है? तो लाल रक्त कणिकाओं का जो कब्रगाह है यह प्लीहा को कहा जाता है। किसको? तो प्लीहा को। मानव की चेतना तथा तर्क एवं बुद्धि का केंद्र किसे माना जाता है? तो प्रमस्तिष्क को, यानी कि सेरिब्रम को जो है मानव की चेतना तथा तर्क एवं बुद्धि का केंद्र माना जाता है। कुष्ठ रोग किससे फैलता है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। यहाँ पे कुष्ठ रोग के बारे में बात की गई है कि जो कुष्ठ रोग होता है यह किससे फैलता है। तो कुष्ठ रोग जो है बैक्टीरिया जनित बीमारी होती है, तो ये फैक्ट आपको याद रखना है, बैक्टीरिया जनित बीमारी होती है यह। मलेरिया रोग की प्रभावी जो औषधि कुनैन होती है इसका निष्कर्षण जो है किससे किया जाता है? तो इसका जो निष्कर्षण होता है कुनैन का, जो मलेरिया रोग की एक प्रभावी औषधि है, इसका निष्कर्षण जो है सिनकोना की छाल से होता है। तो ये फैक्ट आप याद कर लीजिएगा, सिनकोना की छाल से। तो यहाँ पे इसको भी आप याद कर लीजिए कि जीवाणुओं से कौन सा रोग होता है, विषाणु से कौन सा रोग होता है। तो बैक्टीरिया जनित यानी कि जीवाणु जनित रोग आपके हो जाएंगे टिटनेस, सिफिलिस, हैजा, डिप्थीरिया, काली खांसी, प्लेग, निमोनिया, टीबी यानी कि क्षय रोग, टाइफाइड, कॉलरा, ये सभी आपके बैक्टीरिया से फैलने वाले रोग हैं। वहीं वायरस से कौन कौन से रोग होते हैं? तो रेबीज हो गया, दाद हो गया, चेचक हो गया, छोटी माता, ट्रेकोमा, खसरा, polio, hepatitis, AIDS, Ebola, encephalitis, chikungunya, dengue हो गया, रूबेला हो गया, गलसुआ हो गया, सभी बीमारियां आपकी विषाणु से फैलने वाली बीमारियां हैं। इसके बाद प्रोटोजोआ से कौन कौन से रोग होते हैं? तो मलेरिया हो गया, पेचिस हो गया, पायरिया हो गया, कालाजार हो गया, निद्रा रोग निद्रा रोग, ये सभी आपके प्रोटोजोआ जनित बीमारियां हैं, रोग हैं। इसके बाद कृमि जन्य जनित रोग कौन कौन से होते हैं? तो फाइलेरिया हो गया, टीनिएसिस हो गया और एक्सेरिएसिस हो गया, ये सभी बीमारियां आपकी कृमिजन्य जनित बीमारियों के कैटेगरी में आती हैं। तो इनको भी आप याद कर लीजिएगा। तो I hope आज का यह जो वीडियो है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। तो इसी उम्मीद के साथ इस वीडियो को यहीं पे विराम देते हैं। तब तक के लिए thank you, thanks for watching, thank you.